हलो स्टुरेंट्स, वलकम तो माई क्लास, स्टुरेंट्स, आज का मेन टॉपिक शुरू करने से पहले थोड़ा एक बेसिक देखेंगे, उसके बाद हम लोग आगे भरेंगे, ठीक है? तो चलिए, शुरू करते हैं आज का क्लास, तो स्टुरेंट्स जैसे के आप लोग देख सकते हूँ, यहाँ पे बूट पे मैंने दो सेम ट्राइंगल रोकिया हुआ है, ठीक है? अगर आपको सेम, एक्जैकली सेम नहीं लग रहा है, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जस्ट मान लेते हैं कि बूटर एक्जैकली सेम ट्राइंगल, ठीक है? तो स्रिंट्स, मान देते हैं, this is A vector, this is B vector and this is C vector. तो यहाँ पे ध्यान देने वाला चीज यह है, कि A vector, B vector and C vector, they are in same order, तीनों वेक्टर, same order में है, ठीक है? तीनों वेक्टर, same order में है, ठीक है स्ट्स, next, यहाँ पे ध्यान देते हैं स्ट्स, तो मान लेते, this is A vector, ठीक है? same रखाना मेंने direction, so this is A vector, again, this is B vector, ठीक है? B vector, direction same रखा मेंने, next, यहाँ पे direction इस और देता हूँ. तो strings, यह वाला क्या vector हो जाएगा? If this is C vector, यह तो opposite है, वैसे इन दोनों vector का, इन दोनों vector का magnitude same है, क्योंकि मैंने पहले बोल दिया कि बोत आर same triangle, तो इन दोनों vector का, यह वाला vector and यह वाला vector का magnitude same है, but very clearly आप लोग देख सकते हो कि, यह वाला vector और यह वाला vector का direction opposite है, तो strings, अगर आप इसको C vector बोलोगे, तो इसको क्या बोलोगे? तो आप लोगोंने answer कर दिया होगा, students, इसको बोलोगे negative of C vector, yes or no? ठीक है न, अगर यह C vector है, तो यह वाला क्या है? negative of C vector, कोई problem students? अगर आप अभी इस triangle पे, अगर आप अभी इस triangle पे, triangle law of vector addition apply करेंगे, triangle law of vector addition, तो students, अब देख सकते हो कि, this and this, this two vectors are in the same order, yes, this two vectors are in the same order and this is the vector which is in the opposite order, right, so students, अब देख सकते है, A vector plus B vector, that is, the two vectors which are in the same order is equal to, is equal to, this vector which is in the opposite order, so minus C vector, कोई problem, no, no, then, यहाँ से आप लिख सकते हो, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हो, और, minus C vector उधर जाएगा, so A vector plus B vector plus C vector equals to 0, ठीके, students, और अगर आपको negative of C vector नहीं देखना है, सिर्फ C vector को देखना है, तो आप यहाँ पे देखिए, तो, students, क्या दिख रहा है आपको, A vector plus B vector plus C vector equals to 0, या इसको आप कैसे बूल सकते हो, resultant of A vector, B vector and C vector is 0, और vector addition of A vector, B vector and C vector is 0, या composition of A vector, B vector and C vector is 0, तो यहाँ से आपको क्या सिखने को मिला, यहाँ से आपको क्या याद रखना है, तो, students, if in any triangle, if in any triangle, तीन साइड, तीन vectors को रिप्रेजन करता है, both in terms of magnitude and direction, if in a triangle, three sides represents three vectors, both in terms of magnitude and direction, and, sub-symptomative change, the three vectors are in the same order, the three vectors are in the same order, इकर एकिने, the three vectors are in the same order, then, their resultant is 0, then, their resultant is 0, और their vector addition is 0, किसके लिए बूला, मैंने, friends, vectors, किसके लिए बूला, vectors, इसका मतलब, आपको याद रखना है, कि vectors के जगा पे force हो सकता है, momentum हो सकता है, दूसरा vectors भी हो सकता है, ठेके, friends, तो, आपको याद रखना है, इन आ ट्राइंगल, अगर तीन साइट तीन वेक्टर्स को रिप्रेसंट करता है, और तीनों वेक्टर का ओडर, सेम ओडर में रहता है, then, their resultant is 0, क्लेर स्टुदेंट्स, समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हैं, स्टुदेंट्स, अभी हम लोग देखेंगे, एक्विलिब्रियाम ओफ कॉन्करेंट फोर्सेस, एक्विलिब्रियाम ओफ कॉन्करेंट फोर्सेस, तो सबसे पहले ये समझना जरूरी है, कि कॉन्करेंट फोर्सेस किसको कहते हैं, तो स्टुदेंट्स, किसी भी बोडी में, किसी भी बोडी में माल लेते हैं दो force या उसे ज़ादा force एक्ट हो रहा है लेकिन हर एक force एक ही point में एक्ट हो रहा है हर एक force एक ही point पे act हो रहा है ठीक है? जैसे कि this is a body ठीक है? आप देख सकते हो कि इस body पे तिन forces act कर रहा है F1 vector, F2 vector and F3 vector लेकिन तिनों force एक ही point पे act हो रहा है In that case वो सा forces को आप लोग बोलेंगे श्वेंट्स Concurrent forces ठीक है? तो एक बाद statement देख लेते हैं forces acting forces acting यहाँ पे language में missing है forces acting at the forces acting at the same point on a body forces acting at the the same point on a body are called concurrent forces ठीक है ठीक है ठीक है? दो force या दो से ज्यादा force तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पचास हो सकता है ठीक है? अगर एक body के एक ही point पे act करता है तो वो forces को बोलेंगे concurrent forces अगे बढ़ते हैं इक्विलीब्रियाम of concurrent forces का मतलब क्या है? इक्विलीब्रियाम of concurrent forces का मतलब क्या है? तो द्यान से सुनना है तो जैसे कि आप देख सकते हो इस body पे तीन force act कर रहा है और एक ही point पे act कर रहा है Students अगर in concurrent forces का resultant 0 हुआ द्यान से सुनना है अगर in concurrent forces का resultant 0 हुआ मतलब आप ऐसे लिख सकते हो F1 vector plus F2 vector plus F3 vector equals to 0 अगर in concurrent forces का resultant 0 हुआ तो students वो body अगर rest state पे था तो वो rest state पे रहेगा और अगर और अगर uniform motion पे था in a straight line तो वो uniform motion पे ही रहेगा in the same straight line This is basically Newton's fast flow only ठीक है? तो यहाँ पे क्या बोला? मैं अगर इक पर बोल देता है ध्यान से सुनना है एक body जिस पे क्या force act हो रहा है? क्या forces act हो रहा है? concurrent forces मतलब जितना भी forces से उस body के एक ही point पे act हो रहा है now if the resultant force is 0 तीन force act हो रहा है, 4 force act हो रहा है 5 number of forces act हो रहा है, 10 number of forces act हो रहा है and all of them are concurrent forces but if the resultant is 0 तो students, body का जो state था वो ही state maintain होगा अगर body rest पे था, तो वो rest पे रहेगा और अगर body motion पे था, uniform motion पे था in a straight line तो वो uniform motion पे ही रहेगा in the same straight line if the resultant of the concurrent forces is 0 उसी को हम लोग कहते है equilibrium of concurrent forces हम लोग तब बोलेंगे की body equilibrium पे है clear students, तेक बार language देख लेते है सुनना है, धिरे-धिरे सुनना है when a number of forces acting on a body at the same point when a number of forces act on a body at the same point मतलब concurrent forces का बाद चल रहे है and the resultant force is 0 and the resultant force is 0 the body, the body will continue in its state of rest or of uniform motion along a straight line और तब हम लोग बोलेंगे and it's said to be in equilibrium clear students, clear, बहुत simple था ठीक है ना? students, next हम लोग देखेंगे Lammis Theorem Lammis Theorem लेकिन Lammis Theorem समझने के लिए mathematics का एक लोग पता होना चाहिए अप लोग को शायद पता होगा तकार नहीं पता तो एक बढ़ देख लिजिए it is law of sign ठीक है? law of sign तो क्या कहता है law of sign वो हम लोग को पता होना चाहिए to understand Lammis Theorem तो students first of all law of sign is applicable in all triangles ठीक है? law of sign हर एक triangle के लिए applicable है तो students अब देख सकता this is a triangle मान लेते है this angle is A capital A this angle is capital V and this angle is capital C ठीक है? and मान लेते है length of this side is small a length of this side is small b and length of this side is small c then students according to law of sign according to law of sign ratio of length ratio of length of any side of a triangle to that of sign of opposite angle side का जो opposite angle है sign of that angle is equal is equal for all sides and is equal for all sides and its opposite angles मतलब मतलब सम्मज में आ जाएगा tension लेने का कोई बात नही है किसी भी side का जो length है उसका अन उसके opposite angle का sign of that angle का ratio side side sign of opposite angle side का opposite angle का sign यह equal होता है हर एक side से न उसके opposite angles के लिए मतलब it is equals to b by sign of opposite angle equals to again c by sign of opposite angle clear समज में आएगा आएगा मतलब ratio of side to that of sign of its opposite angle ratio of side ratio of length of a side to that of sign of opposite angle is same same for all sides and its opposite angles समझे में आया है आया ठीक है बहुत एजी है ठीक है तो इस लो of sign एक बार statement भी देख लेते है the ratio of the length of a side of a triangle to the sign of the angle opposite to that side length of a side to that of sign of angle opposite to that side ये angle क्या है इस side के opposite है is the same for all sides and angles in a given triangle समझ भाया होगा इस साइट के यहापे भी देखे B इस length इस side का length और divided by sign of sign of इस side के opposite angle समझ भाया होगा similarly is equal to C इस side का length divided by sign of इस side का opposite angle ठीक है तो ये हम लोग को याद रखना है बहुत ज़्यादा easy है तो हम लोग को Lemis theorem clearly समझ में आ जाएगा ठीक है students students अभी हम लोग Lemis theorem देखेंगे बहुत ज़्यादा easy है आपको बहुत easily समझ में आ जाएगा सिर्फ थोड़ा concentration बनाया रखना है तो students आप यहाँ पे देख सकते हूं कि let this be a particle O ठीक है ये एक particle O है या आप ऐसे भी मान सकते हूं कि किसी एक body का ये एक point है ठीक है students so let this be a particle O जहाँ पे तीन concurrent forces act हो रहा है और तीनों का resultant क्या है 0 तो students सबसे पहले तो आपको ये बात दिमाग पे रखना है कि lemis theorem अब सिर्फ तभी apply कर सकते हो जब एक body पे तीन concurrent forces apply हो तीन concurrent forces act करे and तीनों का resultant क्या होगा 0 that means that body will be in equilibrium और that particle will be in equilibrium ठीक है students so this is particle O जहाँ पे आप देख सकते हो कि तीन concurrent forces act हो रहा है F1 F2 and F3 और ये आपको मैं बोल के दे रहा हो कि their resultant is 0 तो एक बार यहाँ पे लिखा हुआ देख लेते हैं F2 वेक्टर plus F3 वेक्टर equals to 0 ठीक है students तो ले में स्थिर्म के और आगे बढ़ते हैं हम लोग तो students मान लेते हैं F2 वेक्टर and F3 वेक्टर के बीच में angle है alpha clear then F1 वेक्टर and F3 वेक्टर के बीच में angle है beta ठीक है and F1 वेक्टर and F2 वेक्टर के बीच में angle है gamma clear students because the resultant of these three forces please concentrate because the resultant of these three forces is 0 इसका मतलब क्या students हम लोगोंने आज initially देखा है इसका मतलब यह है कि यह तीनों force vectors एक triangle में fit हो जाना चाहिए in the same order यह तीनों force vectors F1 vector, F2 vector and F3 vector यह तीनों vector एक triangle पे fit हो जाना चाहिए in the same order clear students तो देहान से सुनना है तो यह है F1 vector जिसको मैंने ऐसे उठा के यहाँ पे रख दिया so this is F1 vector let's concentrate थेक है मैंने magnitude change नहीं किया मैंने direction change नहीं किया so obviously this is F1 vector similarly this is F2 vector मैंने यहाँ पे रख दिया this is F2 vector and this is F3 vector this is your F3 vector कोई problem students no just मैंने इसको उठाया यहाँ पे रखा आप देख सकते हो F1 vector जैसा यहाँ पे यहाँ पे भी ऐसा ही है ठीक है यहाँ पे F2 vector जैसा है यहाँ पे भी ऐसा है तो students आप क्लेरली देख सकते हो कि F1, F2 and F3 F3 यह तीनों एक triangle में fit हो गया in the same order in the same order clear obviously होना ही था because their resultant is 0 अच्छा आगे बढ़ता है तो students F1 vector and F2 vector के भीश में angle क्या है गामा थोड़ा आपको ध्यान देना है please concentrate students F1 vector F1 vector and F2 vector के विश में angle क्या है गामा तो यहाँ पे भी देखिए F1 vector and F2 vector के विश में angle क्या है गामा देखिए भी देखिए भी देखिए समझ में आ रहा है yes or no F1 F1 F2 F2 angle क्या है गामा very easy yes then ध्यान देते फिट से F2 vector and F3 vector के भीश में angle क्या है alpha F2 vector and F3 vector के भीश में angle क्या है alpha तो ध्यान देना है स्विट से मतलब यह angle क्या है alpha ध्यान दीजिये न F2 F2 F3 F3 दोनों के भीश में angle alpha clear friends समझ माया होगा then then F3 and F1 के भीश में क्या है beta so F3 को थोड़ा यहां पे खेच लेता हूँ so F3 and F1 के भीश में क्या है beta clear students कोई problem यहां तक no so F3 F3 देखे है F3 F1 F1 clear students कोई problem no sir then then थोड़ा देंग देना students concentrate अब देख सकते हूँ this is a straight line so यह total कितना होगा 360 degree जिसको पाई radian भी बोल सकते हूँ yes or no sorry गलत बोला मैने this is a straight line तो यह क्या होगा 180 degree and 180 degree is basically पाई radian बोल सकते है yes or no yes so students यह वाला एंगल क्या होगा अगर यह वाला पाई है पाई मतलब 180 degree तो यह कितना होगा red वाला it's पाई minus gamma very simple ठीक है ना similarly this is a straight line यह एंगल कितना होगा 180 यानि कि पाई radian तो यह अगर अलफा है तो यह क्या होगा पाई minus अलफा clear similarly this is a straight line मतलब यह 180 degree होगा और you can say पाई radian तो यह अगर बिटा है तो यह क्या होगा पाई minus बिटा clear clear कोई problem no अभी लेमिस थिरम लगा देंगे एक question का answer कर देजे मेरा students if this is F1 vector if this is F1 vector तो यह length कितना है if this is F1 vector then what is length of this side students we know that length of a side represents magnitude of a vector length of a side is basically magnitude of a vector so if this is F1 vector तो यह length कितना है F1 if this is F2 vector तो यह length कितना है F2 if this is F3 vector तो यह length कितना है F3 ठीक है so जियांदे nice friends so applying law of sign applying law of sign क्या था law of sign length of a side divided by sign of opposite angle तो इसका opposite angle किया है pi minus alpha so sign of pi minus alpha clear equals to again length of a side divided by your ratio of length of a side to that of sign of opposite angle तो इसका opposite angle किया है pi minus beta तो sign of pi minus beta is equal to length of a side divided by sign of opposite angle तो इसका opposite angle किया है pi minus gamma clear clear समझे में आया लेकिन friends आपको पता होना चाहिए कि sign of 180 degree minus theta या sign of pi minus sign of pi minus theta is equal to sign theta ठीके sign of pi minus theta क्या होगा sign theta होगा तो sign of pi minus alpha क्या होगा sign alpha sign of pi minus beta क्या होगा sign beta sign of pi minus gamma क्या होगा sign gamma तो इसके बाद हम लिख सकते और इसके next step लिख रहा हो ठीके और f1 by sin alpha equals to f2 by sin beta equals to f3 by sin gamma this is Lamy's theorem इसको याद कैसे रखे इसको याद कैसे रखे इसको याद कैसे रखे इसको याद कैसे रखे स्रीन्स क्यांजे सुनना है ratio of magnitude of a force what is alpha what is alpha आप ध्यान देंगे to alpha is angle between f2 and f3 that means आप ऐसे बोल सकते हो ratio of magnitude of force please concentrate यहापे concentration level थोड़ा चाहिए होगा नहीं तो आप use नहीं कर पाएंगे इसको ठीक है so ratio of magnitude of a force to that of sine of angle between other two forces यहापे f1 को छोड़के other two forces क्या है f2 and f3 so alpha is the angle between f2 and f3 is equal to again ratio of magnitude of a force ratio of magnitude of a force ratio of magnitude of a force to that of sine of angle between other two forces ठीक है f2 divided by sine of angle between f1 and f3 यहापे क्या होगा f3 divided by क्या होगा f3 divided by sine of angle between f1 and f2 होगा समझे माया होगा f3 divided by sine of angle between f1 and f2 देख लिजिए f3 gamma क्या है angle between f1 and f2 आपको ऐसे याद रखना है ratio of magnitude of force to that of sine of angle between other two force ratio of magnitude of force to that of sine of angle between other two forces is same for all forces for all three forces for all three concurrent forces if their resultant is 0 students आप Lemmy's theorem सिफ तब यूज कर सकते हो जब एक body पे 3 concurrent force act हो रहा हो and 3 का resultant कितना आ रहा है 0 clear then only we can think of using Lemmy's theorem ठीक है students ठीक है तो क्या याद रखना है magnitude of any of the three forces to that of sine of angle between other two forces ठीक है ठीक है यह हर एक forces के लिए equal आता है यह ratio this is Lemmy's theorem clear समझ में आ गया students students एक example देखते है तो students यह रूफ है यह एक rigid support है जहां से दो string के मदद से यह ball जिसका mass से 1 kg यह suspended है and it is in equilibrium यह question पर दिया हुआ है कि this ball is in equilibrium यह hang कर रहा है मुझे इन दोनों wire में या इन दोनों strings में मुझे tension निकालना है यह है question ठीक है इस फ्रिंट्स ठीक है तो मैं दो में दो में दो में दो में दो में दो का knowledge रहना जरूरी है एक तो मैं यूज करूंगा लेमिस थियोरेम और एक दूसरा वाला तो सबसे पहले बिना लेमिस थियोरेम यूज करके निकालते है उसके बाद लेमिस थियोरेम यूज करके भी देखेंगे कैसे निकाला जाता है so very easy आपको ध्यान देते रहना है तो figure को ना खरब करके यहाँ पे में अलग से figure ट्रो कर रहा हो so ध्यान देना है श्रिंट्स यह है 1 kg तो इसका नीचे के और weight होगा weight कितना होगा 1 g mg होता है na weight so 1 kg का weight 1 g then this angle is given 30 degree and this angle is given 60 degree right then strings इस रूप में away from the body body पे tension लगेगा मान ले टी 1 और इस rope के और मतलब body पे ISO tension लगेगा T2 ठीके स्ट्रेंट्स ठीक है tension का concept मैंने करवा दिया था तो थोड़ा इसको थोड़ा और अच्छी तरह से draw करता है यहाँ पे दे देता है पीगार पे थोड़ा ध्यान देना ठीके स्ट्रेंट्स यह मेरा क्या दिया था कुछ भी देने से होगा कोई प्रोब्लेम निया इस इस माई T1 और याप दिस भी T2 ठीके स्ट्रेंट्स ज्यान दित्ते रहे नहीं एजी है Concentrate स्ट्रेंट्स obviously if this angle is 60 then this angle is 60 yes तो इधर कॉंपोनेंट क्या होगा T1 को break कर रहा हूँ T1 को में break कर रहा हूँ T1 इधर क्या आएगा T1 cos 60 ठीके और इधर आएगा T1 sin 60 ठीके ना ठीके इस और का जो tension था जो body पर लग रहा है away from the body उसको मेंने break कर दिया इधर T1 cos 60 इधर T1 sin 60 similarly T2 को भी break कर देता हूँ T2 इस और है ना students तो T2 को भी break कर देता हूँ इधर होगा यह अगर 30 है तो इधर क्या है यह वाला अंगल क्या है 30 if this angle is 30 then this angle is 30 ठीके तो इधर है T2 तो इधर क्या होगा strength component T2 cos 30 और इधर क्या आएगा T2 sin 30 clear तो students अभी T1 और T2 नहीं है अगर आपको figure में अभी कोई problem आ रहा है तो आप एक बार fit से देख लीजे ठीके है तो इधर ता T1 उसको break करके इधर T1 cos 60 T1 sin 60 और इधर ता T2 उसको break करके T2 cos 30 T2 sin 30 ठीके नहीं है friends next ये तो ये जो ball है जिसका मास से वान किजी it is in equilibrium it is in equilibrium मतलब अगर आप इस direction में देखेंगे तो nat force 0 इस direction में देखेंगे तब भी nat force 0 along horizontal direction nat force is 0 along vertical direction also it is nat force is 0 yes तो धियान दिते रहे नहीं है friends so along horizontal direction along horizontal direction nat force is 0 ठीके ना ये आपे आप लिख सकते हो since the ball is in equilibrium along horizontal direction net force तो 0 है तो along horizontal direction net force 0 इसका मतलब क्या? right direction का force and left direction का force equal होना पड़ेगा right direction का force and left direction का force equal होना पड़ेगा yes or no? yes that means T2 cos 30 जो left direction में है must be equals to T1 cos 60 must be equals to T2 along vertical direction along vertical direction along vertical direction upward force must be equals to downward force yes or no? yes so T1 sin 60 must be equals to T2 sorry upward force upward force का है? T1 sin 60 and T2 sin 30 both are along the upward direction so T1 sin 60 plus T2 sin 30 add हो गया because both are along the upward direction so upward force must be equal to downward force नीचे का है? सिर्फ 1G 1G मतलब 10 clear है? clear? तो दिहान देना students so implies T1 sin 60 कितना है students root 3 by 2 clear plus T2 sin 30 किया हता है? 1G 1G मतलब G is 10 G 10 ले लेंगे 1 multiplied by 10 it is 10 clear clear next next यहां से यहां से थोड़ा simplify करके रखने से अच्छा रहता T2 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 cos 30 मतलब students root 3 by 2 and T1 cos 60 मतलब half ठीक है ना? ठीक है? तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे? ध्यान दिना है ध्यान दिना है so implies यह तो 2,2 cancel हो गिया तो T1 इकोस तो क्या है? root 3, T2 T1 क्या है? root 3, T2 है yes or no? T1 क्या है? root 3, T2 तो let this be equation 1 and let this be equation 2 ठीक है? using equation 1 in equation 2 using equation 1 आप लोग language लिख लिएजे हा using equation 1 in equation 2 तो मैं T1 equals to क्या है? root 3, T2 तो T1 के जगा आप यह बिठाऊंगा भी मैं ठीक है? तो T1 के जगा भी बिठाऊंगा root 3, T2 ठीक है? यहाँ पर root 3 divided by 2 है ठीक है? plus T2 equals to तो यहाँ से सुनना है तो यहाँ पर दोनों में half था तो मैंने half को common लिया और उदर लिके चले गए तो 2 जाके 10 के साथ multiply हो गया 20 ठीक है? ठीक है? यहाँ पर root 3 multiplied by root 3 यह समझ माया होगा ना? obvious की समझ माया T1 के जगा पर हम लोगों ने बिठा है root 3 T2 ठीक है? तो यहाँ पर root 3 multiplied by root 3 है 3 तो 3 T2 plus T2 it is 4 T2 तो T2 क्या है? 20 by 4 is 5 Newton T2 आया 5 Newton अभी T2 अब यहाँ पर बिठा दीजिए T1 equals to क्या है? root 3 T2 है ना? 2 2 तो cancel था T1 equals to root 3 T2 therefore T1 equals to root 3 T2 which is equals to root 3 T2 T2 is 5 that means plus 5 root 3 Newton तो T1 और T2 दोनों हम लोगों ने निकाला ठीक है students? समझ माया होगा? यह भी easy है yes or no? फिट से हम लोग इसको solve करते है this time हम लोग result याद रखेंगे हाँ T1 क्या आया था? T1 आया था 5 root 3 Newton and T2 5 Newton ठीक है ना? और हम लोग इने T2 लिया था इसमे इसका टेंशन लिया था T2 और इसमें टेंशन लिया था T1 अच्छा तो स्ट्रेंश क्या बोल रहा था हमें? फिट से हम लोग इस question को solve करेंगे याद इस टाइम बाइ यूजिंग याद्स बाइ यूजिंग लैमी स्थियोरम बाइ यूजिंग लैमी स्थियोरम ठीक है स्ट्रेंश देखते है सेम अंसर आता है कि नहीं ओवियसली सेम अंसर आना चाहिए तो ध्यान देना है स्ट्रेंश ध्यान देना है तो ये था मेरा support ये ध्यान देते रहना है स्ट्रेंश नीचे क्या है 1G इधर tension T1 इधर tension T2 ये 30 degree ये 60 degree तो ये कितना होगा 90 होना पड़ियेगा because this is a triangle, right and sum of triangles sum of angles of a triangle is 180 degree 30 plus 60 तो 90 हो चुका है तो ये वाला कितना होगा 90 ध्यान देना है स्ट्रेंश ध्यान देना है ध्यान देना है अगर ये 60 है तो ये कितना होगा 60 अगर ये 60 है तो ये वाला कितना होगा 60 और ये कितना है 90 ये कितना है 90 that means ये total angle कितना है total angle कितना है 90 plus 60 देखें, इधर पर देखें, इधर पर concentrate केजिए, students, यह अगर 30 है, तो यह कितना है, 30, और यह वाला कितना है, यह वाला 90, तो यह total कितना हुआ, 90 प्लास 30, 90 प्लास 30, it is 120 degree, ठीक है students, ठीक है, तो ध्यान देना है, तो basically इस ball पे या इस body पे या इस particle पे यह वाला, कितना force act हो रहा है, answer is 3, T1, T2 and 1G, क्या यह तीनों concurrent forces है, yes, एक ही point पे act हो रहा है, next, क्या तीनों force का resultant 0 है, yes, question में दिया हुआ है, कि the ball whose mass is 1 kg, यह आपर मैंने थोड़ा छोटा करके दिखाया, the ball whose mass is 1 kg is in equilibrium, तो तीन force, तीन concurrent force act हो रहा है, जिनका resultant 0 है, the ball is in equilibrium, तो can we use Lemus theorem, yes, why not, तो use करते है students, क्या थान लेमिस theorem, force divided by, force का magnitude divided by, sine of angle between other two forces, तो मैंने लिया, T1 divided by, sine of angle between क्या होगा, other two forces, यानि की T2 and 1G के बिच का angle, समझ माया होगा ना, force divided by sine of angle between other two forces, तो T1 divided by, sine of angle between किसके बिच का होगा, T2 and 1G के बिच का angle, T2 and 1G के बिच का angle क्या है, 120, तो T1 divided by sine of 120 degree equals to, T2 divided by, तो T2 divided by sine of angle between क्या होगा, T1 and 1G, तो T1 and 1G के बिच में अंगल क्या है, 150, तो divided by sine of 150 degree equals to, तिसरा force क्या है, 1G, 1G मतलब 10, 1 multiplied by 10 is 10, divided by sine of angle between क्या होगा, T1 and T2, other two forces क्या है, 1G चुर के other two forces क्या है, T1 and T2, और इन दोनों के बिच में अंगल क्या है, 90, T2 divided by sine of 90 degree, clear students, implies, तो implies लिखने के चबड़त नहीं है, sine of 120 को आप लिख सकते हो, sine of 180 degree minus 60 degree हो, 180 minus 60 is 120 only, पता है सरीय सकते, so, sine of 150, 150 को आप लिख सकते हो, 180 degree minus 30 degree, clear? and sine of 90 is 1, so it is basically equals to 10, so 10 by 1 is 10, implies, या आप उट से, T1 by student, sine of 180 minus theta होता है, sine theta, ठीक है, तो sine of 180 minus 60 क्या होगा, sine 60, ठीक है, sine of 180 minus theta कितना, sine theta, तो sine of 180 minus 30 क्या होगा, sine 30, equals to 10, तो students, यहाँ से, clearly आपको T1 मिल जाएगा, T1 क्या होगा, T1 by sine 60 equals to 10, आप देख सकते हो, T1 by sine 60 equals to 10, तो T1 क्या होगा, 10 multiplied by sine 60, and we know that sine 60 is, sine 60 degrees root 3 by 2, so it is equals to 5 root 3 newton, क्या T1 5 root 3 newton था पहले भी, yes, तो correct हाया मेरा, yes, and T2 क्या होगा, so T2 by sine 30 is 10, T2 by sine 30 is 10, so T2 क्या होगा, 10 multiplied by sine 30, so T2 equals to 10 multiplied by sine 30, we know that sine 30 degrees half, so it is 5 newton, clear students, समझ में आया आप लोग को, ठीक है, तो आप देख सकते हो, यह इस टाइप का question, आप 2 method से solve कर सकते हो, आपको जो ठीक लगे, जो method आपको ज़्यादा पसंद हो, आप ज़्यादा जल्दी solve कर पाओ, वो method यूज कर सकते हो, ठीक है, मैंने आप लोग को explain किया, इसलिए मुझे तो लोग टाइम लगा, नहीं तो यह बहुत fast हो जाता है, आप लोग प्रैक्टिस करोगे, तो obviously आप बहुत-बहुत-बहुत fast यह सब questions solve कर पाओगे, समझ माया होगा न, students? Students, यह और एक example है, यह आप लोग खुद भी कर सकते हैं, obviously, तो मैं चाहूँगा कि आप लोग वीडियो को pause करें, और उसको खुद ट्राइ करें, उसके बाद answer match करते हैं, तो students, अभी मैं solve करता हूँ, so same ही question है, लगबग tension in that two strings, मतलब यह वाला एक string है और यह वाला एक string है, मुझे उन दनों में tension निकालना है, ठीक है? और obviously 4 kg ball is in equilibrium, ठीक है students? तो इसमें इस 4 kg का ball पर tension इस वाल लगेगा, away from the body, T1 ले लेते हैं, और इसमें भी away from the body लगेगा, T2, ठीक है ना? और नीचे इसका weight होगा, which is 4 kg, 4 kg का weight क्या होगा? 4G, ना? clear? तो दियान देना है, friends? इस बार हम लोग, मतलब यह जो force at T1, tension, यह horizontal में नहीं है, और vertical भी नहीं है, तो इसको break करके हम लोग horizontal और vertical में लेके आ जाते हैं, ठीक है, friends? तो, if this angle is 60, then this angle is also 60, clear, ना? तो, यह है मेरा T1 मान लेते हैं, ठीक है, दिख रहा है न, students? obviously, दिख रहा है, तो T1 को break कर देंगे, इधर T1 है, तो इधर क्या होगा? T1 कॉस 60, जिस साइट के साथ angle उधर कॉस, और इस और क्या होगा? ठीक, perpendicular direction में इधर क्या होगा? T1 साइन 60, right? clear? कोई problem? तो, students, अभी T1 force और नहीं है, क्योंकि उसको break करके, मैंने T1 कॉस 60 और T1 साइन 60 कर दिया, ठीक है, na? since the particle is in equilibrium, obviously, upward force must be equals to downward force, upward force must be equals to downward force होगा, क्योंकि along vertical direction nat 40 होना पड़ेगा और nat 40 तब होगा जब upward force or downward force equal होगा so T1 sin 60 degree that is upward force must be equals to downward force which is weight of the body so implies T1 क्या होगा 4 multiplied by G G यहने कि 10 40 divided by sin 60 sin 60 कितना स्टुएंट root 3 by 2 so it is equals to basically 80 by root 3 Newton ठीक है अभी यालों horizontal direction देखते है obviously this body is in equilibrium so horizontal direction में बी net 40 होना चाहिए that means right direction का force and left direction का force must be equal ठीक है न so T1 निकालना किया है T2 na चाह तो T2 को left में रग्रेता हो so left direction का force must be equals to right direction का force correct अपय प्रोब्लेम? नो so implies T2 equals to T1 हम लुक निकाल चुके it's 80 by root 3 and cos 60 cos 60 is half so which is equals to 40 by root 3 Newton समझ बाया होगा स्वेट्स समझ बाया होगा? कर दो कर दो कर दो